किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल Smart Agriculture में। आज के इस वीडियो में हम गोठडा़ माता की भविष्यवाणी 2021 के बारे में बात करने वाले हैं। किसान भाइयों, अगर आप गोठडा माता के बारे में नहीं जानते हैं तो गोठडा माता मध्य प्रदेश के मालवा क्षेत्र में स्थित एक तीर्थ स्थल है, जहां हर साल नवरात्रि में एक भविष्यवाणी की जाती है, जिस भविष्यवाणी में फसलों के भाव के बारे में और मौसम के बारे में जानकारी दी जाती है। जैसे कि कौन-कौन सी फसलों में कितनी तेज़ी आएगी, कौन से समय पर तेज़ी आएगी, अगले साल बारिश कितनी होगी, कौन से महीने में ज़्यादा बारिश रहेगी, कौन से महीने में सूखा रहेगा, इसके बारे में बताया जाता है। गोठडा माता की भविष्यवाणी पर लाखों श्रद्धालु विश्वास करते हैं। पिछले साल तो कोरोना वायरस के कारण भविष्यवाणी नहीं हो पाई थी, लेकिन इस साल कोरोना वायरस गाइडलाइंस को ध्यान में रखते हुए भविष्यवाणी की गई है, जिसमें लहसुन, प्याज के अलावा और भी अन्य फसलों के भाव के बारे में बताया गया है, मौसम के बारे में भी बताया गया है। तो वीडियो में हम आगे पूरी भविष्यवाणी के बारे में बात करेंगे, तो आप वीडियो को अंत तक देखिए। किसान भाइयों, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके उसके पास आए घंटी के निशान को भी दबा दीजिए। किसान भाइयों, चलिए भविष्यवाणी के बारे में अगर हम बात करते हैं तो सबसे पहले बात करते हैं लहसुन के भाव के बारे में। तो गोठडा माता की भविष्यवाणी में यह कहा गया है कि इस साल लहसुन के भाव में बहुत खतरनाक तेजी आने वाली है। भविष्यवाणी में ऐसा कहा है कि आप लहसुन का भाव देखकर पागल हो जाओगे, इतना जोरदार लहसुन का भाव आने वाला है। चलिए अब आगे बात करते हैं प्याज के भाव के बारे में। तो प्याज के भाव में भी अच्छी तेज़ी रहेगी, यह भविष्यवाणी में बताया गया है। उसके अलावा सरसों चना में भी तेज़ी बरकरार रहेगी। जिन फसलों में अभी तेज़ी चल रही है उन फसलों में लगातार तेज़ी आगे भी देखने को मिलती रहेगी। और अगले साल अच्छी बारिश होगी, क्योंकि इस साल मतलब सूखे जैसी स्थिति थी, लेकिन अगले साल काफ़ी अच्छी बारिश होगी। उसके अलावा अगले साल मतलब एक्सीडेंट बहुत ज़्यादा हो गए, इस चीज़ के ऊपर भी उन्होंने बताया है कि अगले साल ये जो बाइक एक्सीडेंट होते हैं, कार एक्सीडेंट होते हैं, ये एक्सीडेंट काफ़ी ज़्यादा होने वाले हैं। तो किसान भाइयों, यही थी भविष्यवाणी के बारे में मुख्य बातें। लहसुन के भाव में काफ़ी ज़ोरदार तेज़ी आएगी, प्याज सरसों चना में भी अच्छी तेज़ी बनी रहेगी, मौसम अगले साल अच्छा रहेगा, अच्छी बारिश होगी, कुएं में पानी जल्दी आ जाएगा, एक्सीडेंट ज़्यादा होंगे। तो किसान भाइयों, वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।